PM Modi आज ड्राइवरलेस मेट्रो को हरी झंडी दिखाएंगे। बता दें आपको, मर्जेंटा और पिंक लाइन पर ये ट्रेन दौड़ेगी। सैंतीस किलोमीटर का ये पूरा ड्राइवरलेस सफर होगा। ड्राइवरलेस ट्रेन पूरी तरह से ऑटोमेटिक होगी। तो बता दें आपको, ड्राइवरलेस ट्रेन आज इसका उद्घाटन करने वाले हैं। ड्राइवरलेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे प्रधानमंत्री Narendra modi. मर्जेंटा लाइन और पिंक लाइन पर ड्राइवरलेस ट्रेन दौड़ेगी। ललित नारायण कांडपाल जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। ललित, एक नया कीर्तिमान भारत के नाम हासिल होने वाला है ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन का।
आ, बिल्कुल, देखिए मैजेंटा लाइन जो है उसमें आ, उसमें ड्राइवरलेस मेट्रो चलाने के लिए आज प्रधानमंत्री Narendra modi जो है हरी झंडी दिखाएंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये कार्यक्रम होने जा रहा है पूजा, और ये अपने आप में एक तरह का भारत के लिए नया कीर्तिमान है, जबकि जबकि ये विशेष तौर पर यूरोप की दुनिया से बाहर निकलकर अब एशिया की कंट्री में भारत पहला ऐसा देश बनने जा रहा है जहां पर ड्राइवरलेस मेट्रो चलेगी। हालांकि ड्राइवरलेस कहा जरूर जा रहा है, लेकिन इसमें फिलहाल जो है अटेंडेंट मौजूद रहेगा, लेकिन इसका जो पूरा कमांड सेंटर है वो एक इंटेलिजेंस सेंटर के जरिए रहेगा, एक कमांडिंग सेंटर के जरिए वहां से ये ऑपरेट की जाएगी। इमरजेंसी ब्रेक्स जो है ट्रेन में बैठे आदमी को दिए जाएंगे, ट्रेन में बैठे ड्राइवर को दिए जाएंगे। अगर किसी भी स्थिति में कोई ऐसी बात होती है तो ट्रेन को रोका जा सकता है। रही बात दूसरी, ये अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है, तकनीक है। हालांकि कई लोग इसको लेकर उत्साहित हैं और कई लोग इस बात को लेकर आशंकित भी हैं। उनका ये मानना है कि सारी चीजों को मशीनों के हवाले कर देना वो अपने आप में खतरनाक भी हो सकता है भविष्य में। जी
तो ललित, अभी ये ट्रायल रन पर रहेगा आज जब प्रधानमंत्री Narendra modi से हरी झंडी दिखा देंगे, या फिर तुरंत ही यानी कल से या जल्द ही से आम जनता के लिए भी शुरू कर दिया जाएगा?
पूजा, देखिए आज प्रधानमंत्री उसी सिस्टम को लॉन्च करने जा रहे हैं, तो अभी से ही ये जो ट्रेन होगी ये ड्राइवरलेस हो जाएगी एक तरह से, और कमांडिंग सेंटर के जरिए इसका काम पूरा शुरू होना शुरू हो जाएगा। दरअसल दिलचस्प बात यह है कि अगर देखा जाए तो दुनिया के देशों में ये सारा सिस्टम जो है वो अस्सी के दशक में ही आ गया था, लेकिन भारत में आज हम दो हज़ार बीस में आकर इस सिस्टम को अपना रहे हैं।
जी।
ये अपने आप में एक बेहद बेहतरीन बात है। और मेट्रो की योजना है कि आने वाले समय में लगभग सारी लाइंस को जो है इसी तरह से ड्राइवरलेस किया जाए, क्योंकि जब कमांडिंग सेंटर एक जगह होता है तो उसमें कई तरह के फायदे जो है ट्रेन ऑपरेशन में देखे जाते हैं। जी।
चलिए, शुक्रिया आपका ललित इस तमाम जानकारी के लिए।